Hello friend, Neena education के आज के क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे झारखंड की जनजातियां और इस क्रम में आज भी हम लोग तीन प्रकार की जनजातियां जो झारखंड में पाई जाती हैं उसका अध्ययन करेंगे। किसी कारणवश मैं ये क्लास आप लोगों को बोर्ड में नहीं पढ़ा रही, तो चलिए देखते हैं। और ये आगामी सभी एग्ज़ाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसलिए मैंने सोचा कि डिले न करते हुए इस तरह भी पढ़ा दिया जाए। सबसे पहले आज हम लोग देखेंगे चेरो जनजाति को, क्योंकि जितनी भी जनजातियां हैं हर एक जनजाति से कोई ना कोई प्रश्न आ ही जाता है, इसलिए हम लोगों को हर एक के बारे में जानना आवश्यक है। सबसे पहला तो हम लोग इनका निवास स्थान देखें तो ये पलामू, रांची और हजारीबाग में ज़्यादातर देखे जाते हैं। और प्रजाति इनकी द्रविड़ समूह से है। द्रविड़ प्रजाति समूह के जो लोग होते हैं उनसे ही इनका कद काठी, रूप रंग सब कुछ मिलता है। निवास स्थान पूरे झारखंड में तो नहीं, लेकिन पलामू, रांची और हजारीबाग क्षेत्रों में ये देखी जाती है। इनके गोत्र केवल सात हैं, जिन्हें किली भी कहते हैं। लेकिन यहाँ पर हम लोग सातों गोत्र के नाम को भी एक बार देख लेते हैं कौन कौन से हैं। मवार, कुंवर, सनवत, रौतिया, मांझ, महतो और सोहनैत, ये इनके सात गोत्र हैं। हो सकता है कभी गोत्र के नाम से ही प्रश्न पूछ दिया जाए, क्योंकि जहाँ पर कुछ लिमिटेड हो जाता है वहाँ पर प्रश्न आ जाता है। अब खास बात इस जनजाति की ये है कि ये स्वयं को च्यवन ऋषि के वंशज मानते हैं और इस वजह से ये इनका जो नाम होता है तो नाम में अपना जो टाइटल लगाते हैं तो सिंह या चौहान लगाना पसंद करते हैं। तो च्यवन ऋषि के वंशज माने जाते हैं, ये अपने को कहते हैं ऐसा, और अपने नाम के लास्ट में जो टाइटल लगाते हैं तो सिंह या चौहान लगाते हैं। अब इनके विवाह जो होते हैं इनमें भी सगोत्रीय विवाह नहीं होता है, सगोत्रीय विवाह वर्जित है इनमें भी। इनमें खास बात यह है कि इनमें तिलक देने का प्रावधान है, जैसे कि लड़के को, वर को तिलक दिया जाता है। इसमें अधिकतर जनजातियां वधु मूल्य देती हैं, वधु मूल्य इनमें भी है, ये लोग भी वधु मूल्य देते हैं, लेकिन इनमें तिलक का भी प्रावधान है जो कि लड़कों को दिया जाता है, वर को दिया जाता है। इनमें विधवा पुनर्विवाह भी होता है जिसे सगाई कहते हैं। अब देखिए इनके गांव पंचायत को देखें तो चेरों का जो गांव होता है उनका, उन्हें डीह कहा जाता है। तो बहुत सारे ऐसे गांव के नाम आप लोगों ने सुने होंगे जिसके नाम के अंत में डीह लगा हो।
नेक्स्ट, इनकी जो पंचायत होती है, विशेषकर जो जातीय पंचायत होती है, उसे का नाम है भयारी पंचायत। इनकी जातीय पंचायत चेरो जनजाति की भयारी पंचायत कहलाती है। ये पूछा जाता है प्रश्न। और ये जो पंचायत होती है इसमें तीन प्रमुख पद होते हैं, महतो, छड़ीदार और पंच। ये तीन ही पद बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं इनकी जातीय पंचायत में। ये इनका गांव समाज पंचायत हो गया। इनका जो मुख्य पेशा है वो है कृषि। और ऐसी एकमात्र ये जनजाति है चेरो जनजाति जिसे कि जंगलों और पहाड़ों में रहना पसंद नहीं, क्योंकि जनजातियों की अगर हम लोग बात करते हैं तो जनजातियां बहुत ही ज़्यादा प्रकृति प्रिय होती हैं। इनके निवास स्थान अधिकतर पहाड़ों और जंगलों में ही देखने को मिलते हैं। लेकिन चेरो जनजाति एकमात्र ऐसी जनजाति है झारखंड की जो पहाड़ों और जंगलों में रहना पसंद नहीं करते। धार्मिक प्रधान इनका कहलाता है बैगा, और ये भी जादू टोना, भूत प्रेत, ओझामती आदि में विश्वास करते हैं। अधिकतर जब बीमारी में या अस्वस्थ हो जाते हैं किसी कारणवश, तो ऐसे इलाज के लिए या इनसे छुटकारा लेने के लिए ये लोग जादू टोना, भूत प्रेत या ओझा के पास जाते हैं। बीमारी, अधिकतर बीमारियों के इलाज के लिए जाते हैं। तो ये चेरो जनजाति की खास खास बातें हम लोगों ने देखी। अब हम लोग चीक बड़ाइक के बारे में देखते हैं। चीक बड़ाइक जनजाति से विशेष बात यह है कि ये एक बुनकर जनजाति है। कपड़ा बुनना इनका मुख्य पेशा है और कपड़ा बुनने के कारण ही इन्हें बुनकर जनजाति भी कहा जाता है। इनका निवास स्थान रांची, गुमला और सिमडेगा में है। मुख्य रूप से पूरे झारखंड में रांची, गुमला और सिमडेगा में चीक बड़ाइक जनजाति विशेष रूप से देखी जाती है। इनका भी प्रजाति समूह अगर हम लोग देखें तो द्रविड़ है और ये दो वर्गों में बटे हैं, बड़ गोड़ही और छोट गोड़ही। बड़ गोड़ही का अर्थ होता है इनकी जनजाति में जो बड़ी जात होती है उन्हें बड़ गोड़ही कहते हैं और जो छोटी जात होती है उसे छोटी छोट गोड़ ये छोट गोड़ही कहते हैं, जो छोटी जात होती है। तो ये इस प्रकार से अपने दो बड़ी जाति और छोटी जाति में अपने आप को बांट के रखते हैं। गोत्र केवल तीन होते हैं, तनरिया, खम्बा और तजना। इनमें समगोत्रीय विवाह वर्जित होता है, पंचायत नहीं होती है। विशेष बात है पंचायत नहीं होती है, अखड़ा स्थल भी नहीं होता है जहाँ नृत्य आदि समारोह वगैरह होते हैं, ऐसा कोई स्थान नहीं होता। विशेष बात की पंचायत नहीं होती। और मुख्य पेशा इसका मैंने बताया कि कपड़ा बुनना है, शिकार करना है। और अगर देवी देवता की बात करें तो सिंगबोगा इनके प्रमुख देवता हैं और देवी इनकी देवी माई कहलाती है। तो ये आज के दो प्रमुख जनजाति है। नेक्स्ट क्लास में इसके आगे हम लोग पढ़ेंगे। धन्यवाद।